नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 20 जून 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। के लिए मेष राशि वालों, आपकी सिचुएशन आज के दिन पॉजिटिव रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, आप सभी उन सारे पहलुओं को रिव्यू कर पाएंगे जो आपके इतने सालों से, महीनों से या दिनों से पेंडिंग थे। आज के दिन आप सारे अपने पेंडिंग टास्क को निपटा पाएंगे। आपके लिए पॉजिटिविटी बनी हुई है, मन आपका शांत है। साथ ही साथ आज के दिन आप कुछ नया अपने जीवन में एक कोई हैबिट को स्टार्ट कर सकते हैं जो आपके लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने में हेल्प करें। कार्य क्षेत्र में स्थिरता बनी रहेगी, मन भी आपका आज के दिन शांत रहेगा। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है वृषभ राशि वालों आपके लिए। सब तरफ से आप काम कर रहे हैं, सब तरफ से चीज़ों को लेकर जा रहे हैं, मन आपका शांत है। साथ ही साथ आज के दिन आपके लिए कोई महत्वपूर्ण सूचना कार्यशैली की पद्धति को चेंज करने के संदर्भ में, अगर आपका निजी व्यवसाय है तो उसको एक्सपैंड करने के संदर्भ में, या आज के दिन नौकरी चेंज करने के संदर्भ में भी आपको कोई इंफॉर्मेशन मिल सकती है। अगर आप उस अपॉर्चुनिटी को, अवसर को या इंफॉर्मेशन को सही तरीके से अगर आज के दिन आप लेते हैं, उसका आकलन करते हैं, तो उसी में से आपके लिए आगे के लिए कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटीज़ निकलकर ज़रूर आएंगी। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। पारिवारिक स्थिरता मिथुन राशि वालों बनी रहेगी, मन आपका भी आज के दिन शांत रहेगा, लेकिन आपको अपने आप से आज के दिन कुछ ना कुछ दिक्कत होगी। यानी कि आज के दिन आपको हाईली डिससेटिस्फाइड स्टेट में रहेंगे कि मैं ये काम कर सकता था लेकिन मैंने ये नहीं किया, या मैं किसी कारणवश किसी काम में व्यस्त हूं तो मैं ये काम को अटेंड नहीं कर पा रहा हूं। लेकिन आज के दिन ही आप प्रॉपर अलाइनमेंट कर सकते हैं, क्योंकि स्ट्रैटेजी को रिविजिट करके किस तरीके से सुचारू ढंग से चलाएं ये आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। लेकिन समय इतना आपको नहीं मिलता कि आप उस चीज़ को या उस प्रॉब्लम को देख पाएँ। इसलिए आज के दिन पुराने तथ्यों को, जो मैटर्स आपके पेंडिंग हैं, शांत दिमाग से एड्रेस करें ताकि उसका सोल्यूशन और नई स्ट्रैटेजी उस पर आप काम कर पाएँ। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आप अपनी तरफ से बिल्कुल सही सिचुएशंस को लेकर चल रहे हैं, मन आपका शांत है, पारिवारिक स्थिरता बनी हुई है। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी लेकर आ सकते हैं। आज के दिन आप अपने परिवार के सदस्यों के लिए या उनके साथ कोई महत्वपूर्ण योजना पर काम कर सकते हैं। ये नया प्रीमाइसेस लेने या नया घर लेने के संदर्भ में भी माना जा सकता है। साथ ही साथ अगर आप शहर चेंज करने के इच्छुक हैं, अब्रॉड में सेटलमेंट के इच्छुक हैं, वो परिस्थिति भी आज के दिन आपके लिए कुछ ना कुछ नए अवसर या कोई शुभ संकेत लेकर आएगी। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आपकी सिचुएशंस पॉजिटिव हैं, पारिवारिक स्थिरता आपकी बनी हुई है। साथ ही साथ आज के दिन इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए कोई अच्छी एक अपॉर्चुनिटी आ सकती है। कार्य क्षेत्र में कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो हो सकता है, इसलिए शब्दों का प्रयोग सोच समझ कर करें। वर्बल स्पैट या कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन अराइज होने से पहले ही अपने आप को डिटैच कर लें, या सामने वाला आपसे जिस स्वरूप में शब्दों का प्रयोग कर रहा है उसको उसी स्वरूप में लें, अन्यथा लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो अदरवाइज सिचुएशन आपके नेगेटिव, एक नेगेटिविटी आपके अगेंस्ट में क्रिएट हो सकती है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, पारिवारिक स्थिरता आज के दिन आपकी थोड़ी सी अस्थिर हो सकती है, मन अशांत हो सकता है, टायरिंग भी आप हो सकते हैं, कुछ ना कुछ एग्जॉस्टिव सी सिचुएशन हो सकती है कि आप मेंटली कहीं ना कहीं किसी चीज़ के बारे में चिंतन कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम आपको रेगुलर बेसिस पे हॉन्ट कर रही है और आपका पता है कि उसका समाधान क्या है पर आप उसको कर नहीं पा रहे, यानी कि आपके सामने उसका सोल्यूशन है लेकिन आप उस पर नतीजे पे नहीं पहुंच पा रहे हैं। यहाँ पर आपको किसी एक व्यक्ति विशेष से सलाह मशवरा करने की ज़रूरत है और ये व्यक्ति आपके परिवार का वृद्धतम सदस्य हो सकता है, जो आपके सामने पड़ी हुई सिचुएशन, जो उसका सोल्यूशन है वो सहजता के साथ आपको वहाँ तक पहुँचा सकता है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सामान्यता जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा। स्थिरता पूर्ण रूप से आपके लिए बनी हुई है, सब तरफ से पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करते हुए चलिए। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव साझा होता हुआ नजर आएगा। कोर्ट केस अगर कहीं चल रहा होगा तो उसमें भी आप पॉजिटिविटी लेकर चल सकते हैं। आज के दिन आपके लिए कोई परिस्थिति या तो नेगोशिएटिंग स्टेट में आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है या उसका कोई समाधान आपके फेवर में या वर्डिक्ट आपके फेवर में आ सकता है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं वो आज के दिन अगर प्लान कर रहे हैं तो उनके सामने एक सिचुएशन आ सकती है, या साथ ही साथ अगर आप कोई प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन करने की भी परिस्थिति को लाने के को अपने जीवन में लाने की सोच रहे थे तो अब वो अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है जो आपके लिए आगे जाकर लाभदायक सिद्ध हो सकती है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। You doing absolutely fine वृश्चिक राशि वालों, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो on and off mood swings आपके हो रहे हैं उसको आज के दिन आपको कंट्रोल करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर अकारण ही आपका मन अशांत हो रहा है तो समझना पड़ेगा कि उसका रूट कॉज क्या है। हो सकता है कि कार्य क्षेत्र में आपका मन अशांत हो रहा हो लेकिन उसका रूट कॉज आपके पारिवारिक संबंध हो, तो उसको पहले आइडेंटिफाई करिए, फिर उस पर आज के दिन काम करिए, क्योंकि अगर आगे की आप सिचुएशंस को अपने फेवर में लाना चाहते हैं, पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करना चाहते हैं, तो ये ज़रूरी है कि तथ्यों का आकलन और मूल्यांकन सही तरीके से करें, प्रॉब्लम को एज इट इज़ समझें और उसके निष्कर्ष सोल्यूशन पे आएँ। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। पारिवारिक स्थिरता आपकी बनी रहेगी धनु राशि वालों, लेकिन आज का दिन आपके लिए हाईली टैक्सिंग हो सकता है, टायरिंग हो सकता है, एग्जॉस्टिव सिचुएशन बन सकती है। थोड़े से सेकंड हाफ के दौरान आप चिड़चिड़े भी हो सकते हैं, लेकिन मन को शांत रखने की कोशिश करनी चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन on and off mood swings की परिस्थिति से बचने के लिए आपको अपने लिए थोड़ा सा फ्री टाइम निकालने की ज़रूरत है, चाहे पाँच मिनट निकालें चाहे दस मिनट निकालें, पर निकालें।
साथ ही साथ आप उन सभी नई योजनाओं पे काम कर सकते हैं जो आप इतने दिनों से सोच रहे थे, महीनों से सोच रहे थे और अपने लिए नहीं अचीव कर पा रहे थे। टुडे इज़ द टाइम जहां पर आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ नई परिस्थिति में ढल सकते हैं। ये नई परिस्थिति कोई एक्सरसाइज हो सकती है, लाइफस्टाइल को चेंज करने की कोई टेक्निक हो सकती है, मेडिटेटिव कोई प्रैक्टिस हो सकती है, पर उसको करिए। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। आपकी सामान्यतः परिस्थिति चलेगी। मकर राशि वालों, कहीं से कोई भी नेगेटिव सिचुएशन नहीं है, मन आपका शांत है, माता पिता के परिवार की, माता पिता की तरफ से और परिवार के सदस्यों की तरफ से भरपूर आपको सहयोग मिलेगा, वहां पर कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कार्यक्षेत्र में कुछ नया कर भी पाएंगे और अपने लिए कुछ नया क्रिएट भी कर पाएंगे। आम, साथ ही साथ आज के दिन उच्च अधिकारियों से, पद, पद अधिकारियों से भी आपको आ, कहीं ना कहीं समर्थन मिलेगा या प्रोत्साहन मिलेगा। पराक्रम में वृद्धि रहेगी, कॉन्फिडेंस लेवल में भी इजाफा होते हुए देखेंगे। साथ ही साथ आज के दिन कुछ नई योजना पे भी काम कर सकते हैं जो प्रोफेशनली आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक साबित हो सकती है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो फाइनेंशियल मैटर्स में थोड़ी सी सहजता या थोड़ी सी आपको एक मैं कहूँगी विजिलेंट होने की ज़रूरत है। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि अनावश्यक आपके खर्चे कहीं जा रहे हैं तो उसको कर्टेल करने की कोशिश करिए, क्योंकि आपको ऐसा लग सकता है और वास्तविकता भी है कि at the end of the month आपके पास पैसे नहीं रुकते और आपको पता ही नहीं चलता कि पैसे कहाँ चले जाते हैं। तो वहाँ पर right from the day one आपको इस बात को इंट्रोस्पेक्ट करने की ज़रूरत है कि कहाँ पर आपके अनावश्यक खर्चे हो रहे हैं। और आज का दिन माना जा सकता है कि अगले पंद्रह दिन की, अगले दस दिन की, अगले पच्चीस दिन की आप प्लानिंग करें एंड अकॉर्डिंगली आप अपने फंड्स को रीएलोकेट करें। लेकिन ये करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इसी की वजह से मोस्टली आप चिंतित रहते हैं। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, सामान्यतः परिस्थिति जाएगी, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। कार्यक्षेत्र में भी स्थिरता बनी रहेगी, हालांकि सेकंड हाफ के दौरान थोड़े से आप थके हुए अपने आप को महसूस करेंगे। रेजुमिनेट करने की आपको ज़रूरत है। परिवार के साथ बिताइए समय या क्वालिटी टाइम अपने लिए निकालिए, जिससे आप आगे आने वाली परिस्थिति या चुनौतियों के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। आपको चिंतन मनन करने की ज़रूरत है, अपने लिए टाइम निकालिए, अपनी परिस्थितियों का अवलोकन करिए और बेहतर स्ट्रैटेजी के साथ चीज़ों को आप अरेस्ट करने की कोशिश करिए। साथ ही साथ आज के दिन पारिवारिक स्थिरता या परिवार का सपोर्ट भी आपको भरपूर मिलेगा, तो आपके लिए काम करना और आसान माना जा सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।